हेलो फ्रेंड्स, यदि आपने वीडियो का थंबनेल देखकर क्लिक किए हैं तो आप बिल्कुल सही वीडियो पे आए हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे जो है घर बैठे S B I new debit card को एक्टिवेट कर सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है चंदन, एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, यदि आपने अभी तक अनबॉक्सिंग वाला वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो का लिंक जो है ऊपर आई बटन में है। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें, क्योंकि हम इस चैनल पर ऐसे ही इंटरेस्टिंग और नॉलेजफुल वीडियो जो है आपके लिए लेकर आते रहते हैं। तो चलिए हम अपने वीडियो को शुरू करते हैं। इसके लिए आपको मेरे मोबाइल फ़ोन के स्क्रीन पर चलना होगा।
सबसे पहले क्या करना है, आपको अपने फ़ोन पे आना है और वहाँ पर योनो एस बी आई का जो एप्लीकेशन है उसको ओपन करना है। जैसे ही आप एप्लीकेशन को ओपन कीजिएगा, आपके सामने जो है कुछ इस प्रकार का इंटरफेस जो है आपको देखने के लिए मिलेगा। आपको सिंपल ही लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और अपना जो एम पिन आप सेट किए हैं या फिर आप जो है अपना यूज़र नेम और पासवर्ड देकर इसमें लॉगिन हो जाएं। जैसे ही लॉगिन होइएगा, आपके सामने जो है कुछ इस प्रकार का इंटरफेस जो है आपको देखने के लिए मिलेगा। आपको ऊपर की ओर यदि देखेंगे तो थ्री लाइन का ऑप्शन मिलेगा। आपको सिंपल ही उस वाले लाइन पे क्लिक करना है और आपको अब सबसे नीचे की ओर आना है और नीचे की ओर आप देखेंगे तो सर्विस रिक्वेस्ट का आपको ऑप्शन दिखेगा। सिंपल ही आपको इस पर क्लिक करना है और जैसे ही क्लिक कीजिएगा अब आपके सामने जो है ढेर सारी ऑप्शंस देखने को मिलेंगी। अब आपको क्या करना है, इन सभी ऑप्शंस में से आप यहाँ पे नीचे की ओर देखेंगे तो A T M slash debit card का आपको ऑप्शन मिलेगा। आपको सिंपल ही इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। आप जैसे ही ए टी एम यहाँ पे स्लैश डेबिट कार्ड पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है इंटरनेट बैंकिंग प्रोफाइल पासवर्ड, यानी कि आपसे इंटरनेट बैंकिंग प्रोफाइल आपने पासवर्ड जो बनाया है वह आपसे मांगा जाएगा। तो आपको क्या करना है, आपको अपना इंटरनेट बैंकिंग प्रोफाइल पासवर्ड जो है यहाँ पे देना है और आपको सबमिट पे क्लिक करना है। और जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है अब ढेर सारी ऑप्शंस ए टी एम कार्ड्स यानी स्लैश डेबिट कार्ड से जुड़ी सभी सर्विसेज आपको देखने के लिए मिल जाएंगी। अब आप यहाँ से नीचे की ओर देखेंगे तो एक्टिवेट कार्ड का आपको ऑप्शन मिलेगा। आपको क्या करना है, एक्टिवेट कार्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो ऊपर में आपको अकाउंट नंबर जो है सेलेक्ट करने के लिए कहा जाएगा और नीचे में आपको ये जो डेबिट कार्ड आया है उसको आपका यहाँ पे आपको उसका नंबर जो है यहाँ पे आपको देना है। और ये सभी डिटेल्स भरने के बाद जो है आपको नीचे की ओर नेक्स्ट पे आपको क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप नेक्स्ट नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आपके बैंक अकाउंट से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी भेजा जाएगा। आपको क्या करना है, उस ओ टी पी को यहाँ पे फिल करना है और भरने के बाद जो है आपको सिंपल है सबमिट पे क्लिक कर देना है।
आपको ओ टी पी भरने के बाद जो है आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है और जैसे ही सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है कंग्रेचुलेसन का मैसेज आएगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि your card number has been activated, यानी कि आपका जो डेबिट कार्ड है वह पूरी तरह से एक्टिवेट हो चुका है। आपको क्या करना है, ओके पे क्लिक कर देना है।
सो उम्मीद करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। योनो एस बी आई से मोबाइल रिचार्ज कैसे करें, योनो एस बी आई से स्टेटमेंट को कैसे डाउनलोड करें या फिर कैसे देखें, घर बैठे स्टेट बैंक यानी कि एस बी आई का जो डेबिट कार्ड होता है उसको ब्लॉक कैसे करें, यदि आप इन सभी को जानना चाहते हैं तो लिंक जो है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, जाकर चेकआउट ज़रूर करें।